November 2022 का इशू आ चुका है Yojana Magazine का, और इस बार का थीम है Indian maritime. Total eight articles देखने को आपको मिलेंगे इस बार के इशू में। लीड आर्टिकल रहता है जिसमें paradigm of coastal security by B Ranjan. Focus article है इसमें international maritime transport by doctor Raju Balaji. दो स्पेशल आर्टिकल्स रहते हैं, पहला है coastal erosion by Sharad Chandra, दूसरा है blue economy by Mahavir Singh. Twenty two rupees इस बार के इशू की प्राइस है। आइए खोलते हैं मैगजीन को, जानते हैं उन चार आर्टिकल्स के नाम जो कवर किए गए हैं। तो एक लीड आर्टिकल, एक फोकस आर्टिकल, दो स्पेशल आर्टिकल्स की कवरेज के बाद आपको मिलता है मरीन प्लास्टिक्स पॉल्यूशन और sailing through the history, port led development under Sagarmala project. Last article आपको मिलता है Indian coastal community and climate change. जो अगला इशू रहेगा Yojana Magazine का, उसका थीम रहने वाला है आर्किटेक्चर, जो आपका दिसंबर 2022 में आएगा। जो रेगुलर्स हैं उसमें आपका एक डेवलपमेंट रोड मैप है, जहाँ पे आपको I N S Vikrant के बारे में बताया जाएगा, which is India's first indigenous aircraft carrier. और आपको एक do you know का पेज मिलेगा, जहाँ पे आपको इंडियन नेवी का जो नया इंसाइन लॉन्च हुआ है सितंबर 2022 में बाय पीएम नरेंद्र मोदी जी, उसके बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सबसे पहले आपको मिलता है एक एडिटोरियल लुकिंग सीवर्ड। इंडिया की जो सी रिसोर्सेज हैं, मतलब जो इंडिया की कोस्ट लाइन है, हम सभी जानते हैं काफ़ी वास्ट है। It is about seven thousand five hundred sixteen point six kilometre long. तो कैसे हम कोस्ट लाइन को डेवलप कर सकते हैं, कैसे हम पोर्ट्स को डेवलप कर सकते हैं, काफ़ी इनॉर्मस रिसोर्सेज हैं। और जो ओशंस हैं और जो हमारे सी रूट्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इकोनॉमी में, क्योंकि जो मेजर ट्रेड होता है, चाहे वो किसी भी देश का हो, जो लैंडलॉक कंट्री नहीं है, वो सी के थ्रू या फिर ओशंस के थ्रू ही होता है। और जो इंडियन ओशन है वहाँ पे इंडिया सबसे बड़ा पार्टनर है, तो उसी के बारे में आपको कुछ हल्की फुल्की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। फिर उसके बाद आपको एक आर्टिकल मिलता है पैराडिगम ऑफ कोस्टल सिक्योरिटी, ये इस बार के इशू का लीड आर्टिकल भी है, बी रंजन ने लिखा है। बी रंजन डीआईजी हैं इंडियन कोस्ट गार्ड के और करेंटली उनको प्रिंसिपल डायरेक्टर बनाया हुआ है at coast guard headquarters New Delhi. तो यहाँ पे आपको इंडिया की जो सिक्योरिटी है कोस्ट लाइन की वो बताई जाएगी कि कैसे कोस्ट लाइन सिक्योरिटी की जो पॉलिसीज़ थी उनमें बदलाव हुआ जब उन्नीस सौ तिरानवे में हमला हुआ था, जो मुंबई ब्लास्ट हुए थे। और स्पेशल फोकस तो तब दिया गया जब छब्बीस ग्यारह के हमले हुए, क्योंकि जितने भी ये आतंकवादी आते हैं, टेररिस्ट आते हैं, ये सी रूट के थ्रू आते हैं। तो ये गवर्नमेंट की सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सी रूट्स को सही से प्रोटेक्ट करके रखे, क्यों-, क्योंकि अगर अपॉर्चुनिटी सी रूट से हैं तो उससे ज़्यादा थ्रेट्स हैं। तो यहाँ पे आपको ये सब इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जितने भी स्टेप्स लिए गए हैं, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन वर्क करती हैं इंडियन कोस्ट लाइन को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो सब आपको बताई जाएंगी। सेकंड आर्टिकल रहता है इंटरनेशनल मैरीटाइम ट्रांसपोर्ट, ये लिखा है आपका डॉक्टर राजू बालाजी ने। राजू बालाजी डायरेक्टर हैं इंडियन मैरीटाइम यूनिवर्सिटी चेन्नई के। फिर उसके बाद दोस्तों आपको और भी आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे, और जैसे कि आप देख सकते हैं इमेजेस का, यानी कि काफ़ी सारी इन्फोग्राफिक्स का यूज़ किया गया है इंफॉर्मेशन को एक्सप्रेस करने के लिए। फिर आपका ये तीसरा आर्टिकल रहता है कोस्टल इरोजन, जो कि लिखा है आपका शरद चंद्रा ने। शरद चंद्रा जो है वो डायरेक्टर है coastal management centre water commission के।
तो यहाँ पे आपको जो इरोजन की समस्या है, यानी कि जो सॉइल की जो लेयर डिप्लीट हो रही है due to large number of factors, चाहे वो आपका विंड हो या फिर जो आपकी बाढ़ वगैरह आ जाती है, उन सब के बारे में बताया जाएगा। And erosion is not just caused by natural factors, some human factors are also involve in this. तो उसी सब चीज़ों के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। ये आपको एक टेबल मिलेगी जहाँ पे आपको शोर लाइन चेंज के बारे में बताया जाएगा, एक इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि इरोजन कितने एरिया में हुई है। और यहाँ पे आपको नेचुरल कॉजेज, ह्यूमन कॉजेज दोनों बताए जाएंगे। मैन इंड्यूस्ड इरोजन के बारे में आपको बताया जाएगा, क्या क्या हम मेजर ले सकते हैं सॉइल इरोजन को प्रिवेंट करने के लिए, वो भी आपको यहाँ पे पता चलेंगे। ये आपका आर्टिकल है मरीन प्लास्टिक्स पॉल्यूशन। यहाँ पे आपको ये बताया जाएगा कि किस तरह से जो प्लास्टिक का वेस्ट है वो ओशंस में एक्यूमुलेट हो जाता है और वो इंसान की ज़िंदगियों को प्रभावित कर रहा है। और ये एस्टिमेट किया है कि बाय 2050 समुद्रों में मछलियों के बजाय प्लास्टिक ज़्यादा होगी। जो प्लास्टिक है वो कभी ख़त्म नहीं होती है, उसके पार्टिकल्स छोटे हो जाते हैं और वो समुद्र में घुल जाते हैं। तो उसी के बारे में आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलेगी। ये आपको एक प्रॉपर चार्ट के फॉर्म में इंफॉर्मेशन मिलती है। Settlement and transport of plastics in the mid water column of the ocean through various governing factors. और भी आपको ये ऐसे इन्फोग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। ये आपका एक आर्टिकल है ब्लू इकोनॉमी, ये लिखा है आपका महावीर सिंह ने। ये आर्टिकल्स के बीच बीच में आपको काफ़ी सारे एडवर्टीजमेंट्स देखने को मिलते हैं, आप देख सकते हैं। और मेनली जो ये एडवर्टीजमेंट्स होते हैं वो यूपीएससी से रिलेटेड होते हैं। इस चीज़ से एक बात समझ में आती है कि ये जो मैगजीन है वो स्पेशली यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए ही बनाई गई है। क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आप यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो सोशियो इकोनॉमिक टॉपिक से क्वेश्चंस बनते हैं मेन एग्जामिनेशन में, और आर्टिकल राइटिंग यानी कि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहते हैं। तो ऐसे में जो Yojana Magazine है ना सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है सोशियो इकोनॉमिक इश्यूज पर, बल्कि आपको एक अप्रोच भी बताती है कि किस तरह से आप अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस कर सकते हैं, क्योंकि एक्सपर्ट्स के द्वारा आपको लिखित आर्टिकल्स मिलते हैं इस मैगजीन के अंदर। ये आपका डेवलपमेंट रोड मैप है, INS Vikrant India's first indigenous craft carrier. आप देख सकते हैं ये आपका आईएनएस विक्रांत है, इसकी हिस्ट्री आपको मिलेगी और ये क्या क्या नीड्स कैटर कर सकता है वो आपको यहाँ पे पता चलेगा इस डेवलपमेंट रोड मैप पे। फिर आपका ये आर्टिकल है सेलिंग थ्रू द हिस्ट्री, यानी कि जो इंडिया के एयरक्राफ्ट कैरियर्स रहे हैं उनके बारे में आपको पता चलेगा। सबसे पहले तो आईएनएस विक्रांत था, फिर आईएनएस विराट के बारे में आपको पता चलेगा, आईएनएस विक्रमादित्य के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। यहाँ पे इंडियन नेवी के नए इंसान के बारे में बताया जाएगा जो पीएम नरेंद्र मोदी जी द्वारा सितंबर 2022 में अनवील किया गया है। फिर आपको एक आर्टिकल मिलेगा पोर्ट लेड डेवलपमेंट, जो बंदरगाह हैं जहाँ से इंडिया का या फिर किसी भी देश का ट्रेड कंडक्ट होता है उनको कैसे डेवलप किया जाना चाहिए वो आपको पता चलेगा। सागरमाला प्रोजेक्ट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जो गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है पोर्ट्स को डेवलप करने के लिए, जिससे कि इंडिया का जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इंक्रीज हो। तो ये लास्ट आर्टिकल है Indian coastal community and climate change. हर एक आर्टिकल के एंड में आपको रेफरेंसेस भी मिलते हैं, बताया जाता है कि जो कुछ भी इंफॉर्मेशन एक्सप्रेस की गई आर्टिकल में वो उसका सोर्स कहाँ से है।
तो ये एक अच्छी मैगजीन है। जैसे कि आपको पता होगा कि हर महीने थीम चेंज होता रहता है और जो सोशो इकोनॉमिक इश्यूज़ हैं वो कवर किए जाते हैं हर बार के इशू में। तो काफ़ी हद तक आपको ये मैगजीन आपकी प्रिपरेशन में हेल्प कर सकती है अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। बाकी अगर आप एक जनरल रीडर हो तो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी, अलग अलग थीम्स रहते हैं हर महीने और काफ़ी आप नॉलेज एक्वायर कर सकते हो इस मैगजीन के थ्रू। काफ़ी ज़्यादा ये इकोनॉमिकल रहती है, ट्वेंटी टू रुपीज़ इसका प्राइस है। आप इसका मंथली सब्सक्रिप्शन ले सकते हो योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर, और बाकी आप मैनुअली मंथली बेसिस पे इसको बाय भी कर सकते हो। इसका हिंदी एडिशन भी आता है, अगर आप हिंदी भाषा में इस मैगजीन को पढ़ना चाहते हैं तो आप इसके हिंदी संस्करण को खरीद सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको इस बार के इशू के बारे में आइडिया लग गया होगा, आप जान गए होंगे कि क्या क्या कवर किया गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट हो इस मैगजीन को लेकर तो आप comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.